सभी मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो आइए कैसे मंत्र को आपको बताते हैं जो हर तरह के संकटों से आपको छुटकारा दिलाएगा। जब मनुष्य के सामने विपत्ति आ जाती है जिसे वो पार पाने में खुद असमर्थ पाता है, ऐसी स्थिति से उबरने में विवेक पूर्ण किए गए कर्म और दैवीय सहायता काम आता है। जो आस्तिक होते हैं वे अपने इष्ट देव से सहायता मांगते हैं। ऐसे कई मंत्र हैं जो हर तरह के संकटों से छुटकारा दिलाने में मददगार साबित हो सकते हैं। ऐसे तो श्री रामचरितमानस का हर एक चौपाई अपने आप में महामंत्र है, पर कुछ चौपाइयों का मंत्र के रूप में प्रयोग किया जाता है। ऐसे ही एक मंत्र के बारे में आपको बताएंगे जो एकदम सरल और बेहद प्रभावकारी है। इस मंत्र का जाप करने से मनुष्य सभी तरह के संकटों से छुटकारा पा सकता है। मानस के मंत्रों को सिद्ध करने और जप के अपने नियम तो हैं, पर बिना कोई खास नियम के भी आप एकाग्र मन से अगर इस मंत्र का जाप करते हैं तो आपको भगवान उस संकट से उबार लेंगे। तो आइए उस मंत्र को बताते हैं। दीन दयाल बीरदु संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। यह प्रसंग सुंदरकांड का है, जब हनुमान जी लंका दहन करके और प्रभु श्री राम के खेमा में जाने के लिए तैयार हुए तो माता सीता से आशीर्वाद लेने पहुंचे। तो सीता जी ने हनुमान जी से कहा कि अब जा रहे हो हनुमान, तो प्रभु से कहना कि दीनों पर दया करना तो आपका बिरद है, उसी बिरद को याद करके हे नाथ आप मेरे इस भारी संकट को हर लीजिए। तो बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या रामलला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो।